हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल Yum Moms Kitchen में। आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल गुड़ी की लड्डू। ये आप मकर संक्रांति के समय भी ये आप बना के खा सकते हैं। बिल्कुल ही आसान तरीके से मैं बनाऊंगी। इसका स्वाद टेस्ट बिल्कुल लगेगा गोंद की लड्डू की तरह। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल ही आसान तरीके से चलिए मैं झटपट से बना के दिखा दे रही हूँ। इसके लिए देखिए सामग्री ले लेंगे। चावल का मैंने आटा कोई भी मार्केट में दुकान में मिल जाता है, सेम इतना ही मैं गुड़ ले ली हूँ। थोड़ा सा मैं ड्राई फ्रूट जो भी आपके पास अवेलेबल हो ले लीजिएगा। एक कप दूध ले लिए हैं, थोड़ा सा घी ले लिए हैं, ये थोड़ा सा हम मसाला ले लिए हैं जिसमें हम इलायची पाउडर एक छोटा चम्मच ले लिए हैं, काली मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा सौंफ पाउडर एक छोटा चम्मच है। अगर आपके पास नहीं है कुछ तो एक इलायची पाउडर भी डाल देने से बिल्कुल टेस्ट अच्छा हो जाएगा। तो चलिए हम इसे बनाएंगे। एक कढ़ाई ले लेंगे, एक चम्मच हम पहले घी डालेंगे। चारों तरफ इसे हम फैला देंगे जिससे कि चिपके ना। अब इसको चावल को गुड़ी को हम उसी में डालेंगे और रोस्ट करेंगे। इसको हम धीमी फ्लेम में पाँच मिनट धीमी फ्लेम में हम इसको रोस्ट कर देंगे। अगर आप खुद भी चावल गुड़ा बना सकते हैं घर में तो उस वो भी बहुत आसान तरीके से आपको बन के रेडी हो जाएगा। इसी में हम सारे मसाला भी डाल दिए जिससे इसका थोड़ा कच्चापन निकल जाएगा। अब थोड़ा सा ड्राई फ्रूट जो काजू बादाम सब है थोड़ा सा हम दरदरा पीस लेते हैं। देखिए इस दरदरा पीस लिए, इसी में हम इसको भी डाल देंगे। एक मिनट रोस्ट कर देंगे, इसका भी कच्चापन ख़त्म हो जाएगा। अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। देखिए बिल्कुल थोड़ा हल्का गोल्डन ब्राउन हो रहा है। अब बिल्कुल मेरा रेडी हो गया। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब उसी कढ़ाई में हम एक कप दूध डालेंगे। इसी में हम गुड़ जो रखे थे वो भी गुड़ हम उतना डाल देंगे। इसको चाशनी बनने देते हैं। फ्लेम मेरा हाई कर देंगे इस समय। चाशनी भी बनने में आपको चार से पाँच मिनट लग जाता है। इसको बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। देखिए अच्छा सा झाग निकलने लगा, गुड़ सारा मेरा मेल्ट हो गया।
अब ज़्यादा चाशनी भी हमें नहीं बनाना है, तीन से चार मिनट हमको मीडियम करेंगे तो पाँच मिनट। देखिए चेक कर लीजिएगा, हमको तार नहीं लाना है, इसमें बिल्कुल चिपचिपा हो जाना चाहिए, इतना ही हमको चाशनी बना के रेडी करना है। अगर आप तार बनने लगेगा तो बाद में जाके लड्डू हार्ड हो जाएगा।
अब हम इसमें पीठा गुड़ी जो फ्राई करके रखे थे वो उसमें डाल देंगे। अब इसमें फ्लेवर लाने के लिए बढ़िया थोड़ा रिच फ्लेवर लाने के लिए नारियल पाउडर हम चार से पाँच चम्मच नारियल पाउडर डाल देंगे। थोड़ा सा हम काजू बादाम का कतरन हम छोटे छोटे टुकड़े में हम काट लिए थे, वो भी डाल देंगे। जब दांतों के पास आता है तो बहुत बढ़िया आता है खाने में टेस्ट। तो अगर आप चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो हम तो पहले इसको पीस के दरदरा रखे ही थे। अब इसमें हम चलिए थोड़ा एक चम्मच और घी डाल देते हैं रिचनेस के लिए। अगर आप कम घी खाना चाहते हैं तो घी स्किप कर सकते हैं। अब इसको बढ़िया से हम अच्छे से मसल मसल के हम इसको मैश कर देंगे। हाथ बिल्कुल ना लगाए, नहीं तो हाथ जलने का रहेगा। इसको चम्मच से हम बिल्कुल अच्छा से मसल मसल के हम इसी में हम अच्छे से हम जो भी गुठली हो मेरा इसी में घुल जाए अच्छा से। अब इसको एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। अब हम प्लेट में निकाल दिए। अब इसको दो मिनट हम ठंडा कर लेते हैं। अगर गर्म करेंगे, हाथ लगाएँगे तो हाथ में छाले आ जाएँगे, इसलिए थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब फिर जब हाथ मेरा सहने लगेगा तो हम एक चम्मच हाथों में घी लगा लेंगे और दोनों हाथ पे लगा के फिर हम दोनों हाथ से इसको मस लेंगे, जो कि थोड़ा भी गुठली ना रहे, बिल्कुल अच्छे से मसल के मेरा रेडी हो जाए। अब देखिए इस समय हम रिचनेस के लिए थोड़ा सा मावा हम डाल देंगे। अगर मावा आपके पास नहीं है तो मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, फ्लेवर इससे काफ़ी बढ़िया आता है, लास्ट में डालने से बिल्कुल बढ़िया टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स आप अगर इस तरह से बनाएंगे तो बच्चे अगर नहीं खाना पसंद करते हैं चावल गुड़ा का लड्डू तो वो भी खाना पसंद ज़रूर करेंगे।
अब देखिए मेरा सारा हो गया। अब इसमें हम छोटे-छोटे लड्डू इस आकार के बनाते जाएंगे। फ्रेंड्स यकीन मानिए इस तरह से आप बनाएंगे तो बिल्कुल गोंद के लड्डू की तरह ही आपको खाने में टेस्ट भी इस तरह से लगेगा। तो आप ज़रूर इस तरह से ट्राई कीजिएगा बना के। देखिए ऐसे ही छोटे-छोटे हम लड्डू, आपको साइज अप, अपने अनुसार कर लीजिएगा, बड़ा हो छोटा हो, लेकिन छोटा-छोटा कीजिएगा तो बच्चे भी इसे आराम से खा सकते हैं।
खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। मकर संक्रांति के अवसर पर इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। आपसे कैसी बनती है जो वो हमें ज़रूर बताइएगा। देखिए, हम सारे लड्डू बना के इसी तरह रेडी कर लिए। देखिए, बन के रेडी हो गया। पास से मैं दिखा दे रही हूँ। देखिए, कितना बढ़िया, कितना सुंदर दिखने में भी लग रहा है। तो फ्रेंड्स, इस मकर संक्रांति पर आप ज़रूर बनाइए। आपसे कैसी बनती है वो ज़रूर हमें कमेंट कर के बताइएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी कीजिए। दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।